omnamahshivaya मित्रों, जैसे कि आपको पता है सावन का महीना अब शुरू हो, हो गया है। तो हम सावन के महीने में शिवलिंग का पूजा करते हैं। आपको मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ कैसे हम शिवलिंग को मिट्टी से बनाने वाले हैं। तो चलिए आइए देख दोस्तों मैं आपको दिखाती हूँ। आज घर पे ही हम लोग मिट्टी की शिवलिंग पूजा करने के लिए बनाएंगे, ठीक है। शिवलिंग को बनाना बहुत ही आसान है मित्रों। आप देख रहे हैं यहाँ पे बस मैंने मिट्टी ले रखा है और मिट्टी को इस तरह से रोल कर लेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। और फिर हम इनका अर्गा बनाएंगे। पहले हमने शिवलिंग बना लिया, अब दूसरे में हम इनका अर्गा बना रहे हैं और इनको पूरे अच्छे से चिकना बना करके फिर अब हम शिव जी का सांप बनाएंगे। ये बहुत ही आसान तरीका है बनाने का, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। और माना जाता है कि सावन में हाथ से मिट्टी के शिवलिंग बनाकर उनका पूजा करने का बहुत ही विशेष महत्व है। और सावन में आप जानते हैं, इस बार सावन में पाँच सोमवारी पड़ रही है, तो हम क्यों ना घर पे ही मिट्टी से बना करके शिवलिंग की घर पे ही पूजा करें। आप देख रहे हैं कि हमने कितनी आसानी से घर पे ही मिट्टी के शिवलिंग बना लिया है। आप इस प्रकार से देख पा रहे होंगे। पहले हमने शिवलिंग बनाई, फिर उनका अर्गा बनाया, फिर उनका सांप बनाया, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं वीडियो में। अब बस मैं इन्हें थोड़ी सूखने के लिए धूप में रख देंगे, ठीक है। तो हम इससे आसानी से पांचों सोमवारी इनकी पूजा कर सकते हैं घर में ही इस पूरे सावन में। और हम पूरे सावन में इनका पूजा करेंगे और लास्ट में इनका विसर्जन कर देंगे। सो आप इधर उधर ना फेंकें पूजा करने के बाद, और ना ही पार्क में रखें और ना ही किसी पेड़ के नीचे रखें। आप अगर हो सके तो कोई छोटी मोटी आपको नदी कहीं पे दिख जाए, तालाब दिख जाए, तो वहीं पे इनका विसर्जन करें। तो आप भी घर पे बनाइए और ऐसे ही शिवलिंग की पूजा कीजिए। और पूजा करने की महत्व ही अलग है, शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए। हर हर महादेव, omnamahshivaya.